तो चलिए आज आपको ऐसी रेमेडी बताने जा रही हूँ कि जो आपने सपना सोच रखा है, सपना ले रखा है, वो पूरा होने जा रहा है। तो ये देखिए, जैसे आपको भी इच्छा होती होगी कि इतने काले घने या सिल्की बाल हमारे भी होते, काश ऐसे घने बाल हमारे भी होते, आपके भी होगे, क्यों नहीं होगे? क्योंकि थोड़ी सी बालों को देख रेख करनी बहुत ज़रूरी होती है और थोड़ा सा आपके लिए टाइम निकालोगे तो इतने अच्छे बाल आपके भी ज़रूर होंगे। तो सबसे पहले मैं आपको कोई एक रेमेडी बताने जा रहा हूँ। इसमें कोई ज़्यादा चीज़ नहीं डालनी है, कोई ज़्यादा ताम जाम नहीं है, बहुत सरल सी रेमेडी है। ऐसा वीडियो मैंने एक पहले भी डाला, उसमें आपने बहुत प्यार दिया, आपका दिल से थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। तो ये देखिए, यहाँ मैं Shampoo डालूँ कटोरी में। तो Shampoo देखिए, जितने आपके बाल घने लंबे है उतना आपको Shampoo लेना है। मैं यहाँ एक कटोरी ले रही हूँ क्योंकि मैं आपको एक बार रेमेडी बना के बता रही हूँ और जिसके भी लगा रही हूँ उसके ज़्यादा घने नहीं है, बच्चों के लगा के आपको दिखा रही हूँ। तो Shampoo जो भी है आपके पास में वो Shampoo ले सकते हैं। यहाँ मैंने एलोवेरा लिया है। एलोवेरा आपको सभी को पता है कि जैसे ही आप एलोवेरा घर में आपने लगा रखा है तो कट कर रहे हो तो कट करते ही आपको ये एलोवेरा को नहीं काट के यूज में लेना है, क्योंकि एलोवेरा को एक बार पाँच मिनट के लिए इस तरी-, इस तरीके से आप खड़ा कर दीजिए कहीं साइड में, तो जो भी इसमें जो येलो रस होता है वो निकल जाना चाहिए। येलो वाला रस फ़ायदेमंद नहीं है, वो नुकसानदायक है। तो यहाँ मैं देखिए छील की तैयारी कर लिया, इस तरीके से इसका जेल निकाल लेती हूँ। और अभी तो मौसम भी ऐसा है कि इसमें बहुत सारा खूब सारा जेल आता है, बहुत ही अच्छा घना एलोवेरा हो रहा है। तो इस तरीके से मैंने जेल निकाल लिया है और जितना आप Shampoo ले रहे हो उतना आप जेल ले लीजिए। यहाँ मैंने दो चम्मच जेल निकाल लिया इसमें से और एक चम्मच मैंने Shampoo डाला है। एलोवेरा का कितना फ़ायदा है वो आप सभी को पता है। एलोवेरा आप बालों में ऐसे ही अकेला एलोवेरा और पानी में थोड़ा सा मिक्स करके या एलोवेरा को मिक्सी में चला के आप लगा सकते हैं। एलोवेरा का जितना बताए उतना कम है, बहुत फ़ायदा है। आपके बाल इतना सिल्की, इतना स्मूथ, इतना सॉफ्ट बन जाएगा कि आप सोच ही नहीं सकते। आप मेहंदी में डाल के एलोवेरा लगा सकते हैं, बहुत चीज़ों में डाल के आप एलोवेरा लगा सकते हैं। और यहाँ इस तरीके से आपको अच्छे से इसको मिक्स, मिक्स कर लेना है। जितना आप अच्छे से मिक्स करोगे, इसमें कोई भी देखिए लम्स वगैरह जो एलोवेरा की गुठलियाँ सी आती है ना, वो नहीं होनी चाहिए। इस तरीके से आप या तो चम्मच से पीस लीजिए। मैंने इस तरीके से, जिस तरीके से मैंने जेल निकाला चाकू से, उस तरीके से आप निकालोगे तो एकदम स्मूथ, जैसे आप मिक्सी में चला के बनाते हो उनसे अच्छा ये जेल निकल के आता है।
तो ये देखिए, आपको देखने से ही पता चल रहा होगा, अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया। आप दो चीज़ भी लगा सकते हैं। मैं आपको विटामिन ई का कैप्सूल डाल रही हूँ एक इसमें। विटामिन ई का कैप्सूल आपके पास में है तो डालिए, नहीं है तो आप स्किप कर दीजिए। मैं एक चीज़ मैं आपको आगे बताऊंगी, वो आप ज़रूर डालिए। विटामिन ई का कैप्सूल है तो डालिए, फिर बता रही हूँ, नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, क्योंकि विटामिन ई का कैप्सूल का भी बहुत फ़ायदा है, वो आप सभी जानते हैं। और यहाँ मैंने डाली है आधी चम्मच शुगर पाउडर, जो चीनी का पाउडर होता है वो डाला है मैंने। इसको अच्छे से मिक्स कर लेता है। चीनी का पाउडर का बहुत फ़ायदा है, जैसे बालों की ग्रोथ होनी रुक गई है, बालों में डेंड्रफ होने लग गया है, तो आप चीनी का पाउडर ज़रूर मिक्स करके इस तरीके से जो मैंने रेमेडी बताई है वो लगाने आप शुरू कर दीजिए कल से ही, और एक महीने आप लगातार लगाइए। इसमें कोई ये नहीं है कि आपको बाल धो के लगाना है, बाल धोने से पहले लगा लीजिए और आधे घंटे बाद में आप बाल धो लीजिए। आपके पास टाइम नहीं है तो आप पंद्रह मिनट बाद में भी आप बाल धो सकते हैं, पर पंद्रह मिनट आपको रख लेना है। आप अब धोते समय आपको कोई Shampoo वगैरह और अलग से नहीं लगाना है, जो आप अभी लगा रहे हो तो आपको नॉर्मल वाटर से आपको बाल धो लेना है। तो मैं आपको पहले ही बताया कि मैं बच्चे के लिए ही बनाया, बच्चे के लगा रही हूँ। तो इनके भी बाल देखिए इतने सॉफ्ट और इतने मुलायम हो जाते हैं इनसे। और इस तरीके से आप जड़ों तक इनका पहुंचना बहुत ज़रूरी है, तो आप जड़ों में इस तरीके से हल्के हाथों से अंगुलियों से मालिश कर दीजिए। दस मिनट आप लगा के ज़रूर रखिए, दस मिनट से कम नहीं, कम से कम दस मिनट आप ज़रूर रखिए। वीडियो आपको अच्छा लगे तो LIKE SHARE COMMENT ज़रूर कीजिए। channel.